उपमंडल स्वारघाट के तहत आने वाली ग्राम पंचायत री के गांव तियून के एक व्यक्ति की गत शनिवार रात पांव फिसल कर ढांक से गिरने से मौत हो गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को पोस्टमार्टम के लिए क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर ले जाया गया। मृतक की पहचान बिसनदास, उम्र करीब चौतालीस वर्ष, पुत्र गोविंद राम, निवासी गांव तियून, डाकघर स्वारघाट, तहसील श्री नैना देवी जी, जिला बिलासपुर, himachal pradesh के रूप में हुए है। बिसनदास गरीब परिवार से संबंध रखता है और दिहाड़ी लगाकर अपने परिवार का पालन पोषण करता है। शनिवार देर शाम वह दिहाड़ी लगाने के बाद घर से स्वारघाट की तरफ किसी कार्यक्रम में आया था। बताया जा रहा है कि देर रात जब वह स्वारघाट से पैदल अपने घर तियून की तरफ जा रहा था तो घर से कुछ पीछे सड़क के डंगे में लगे ढील पत्थरों से उसका पांव फिसल गया, जिससे वह करीब दो सौ पचास से तीन सौ फीट नीचे खाई में जा गिरा, जिससे उसकी मौत हो गई। अगले दिन रविवार सुबह करीब साढ़े दस बजे जब पी डब्ल्यू डी में कार्यरत गांव का ही व्यक्ति जोगिंदर सिंह स्वारघाट में ड्यूटी करने के बाद पैदल घर की तरफ आ रहा था तो उसने सड़क के डंगे से कुछ पत्थर गिरे देखे और साथ एक प्लास्टिक का लिफाफा भी देखा। उसे सड़क की उस जगह से कुछ गिरा होने का संदेह हुआ और वह ढांक से घूमकर नीचे गया तो पाया कि उसके ही गांव का बिसनदास मृत अवस्था में गिरा हुआ है। उसने तुरंत परिजनों, पुलिस व पंचायत को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस थाना स्वारघाट की टीम मौके पर पहुंची और स्थानीय लोगों की सहायता से शव को खाई से बाहर निकाल कर शव को अपने कब्जे में ले लिया है तथा शव को पोस्टमार्टम के लिए क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर ले जाया गया है। उधर राजस्व विभाग की तरफ से पच्चीस हजार रुपये की फौरी राहत राशि भी प्रदान की गई है।
आज जैसे ही मुझे सुबह आज पता लगा कि ये तीन गांव में बिशनदास नाम का कोई व्यक्ति नीचे पहाड़ी से पैर फिसलने से गिर के मतलब मौत हो गई है, तो मैं यहाँ पहुँचा और मैंने अपने यहाँ थाना स्वारघाट में एस एच ओ साहब को भी फ़ोन किया और पूरी पुलिस टीम भी यहाँ आई और नीचे जाकर पहाड़ी से नीचे से डेड बॉडी को उठाकर अब पोस्टमार्टम के लिए बिलासपुर बिलासपुर सिविल अस्पताल में भेजा है। धन्यवाद।
Himachal Plus news के लिए स्वारघाट से राजेंद्र ठाकुर की रिपोर्ट।